और चलिए आप बात करेंगे नेपाल की। वहां पर बड़ा सड़क हादसा हुआ जिसमें चौदह लोगों की मौत की खबर है। Pokhra से kathmandu जाते वक्त यूपी की एक बस नदी में गिर गई। मौके पर पहुंची पुलिस प्रशासन की टीम ने राहत बचाव के बाद सोलह लोगों को बचाया है और बस में मौजूद सभी लोग महाराष्ट्र के रहने वाले थे जो नेपाल ऊपर गए थे। और इसी पर देखिए खास सपोर्ट। नेपाल में बड़ा बस हादसा, सड़क हादसे की ये तस्वीरें नेपाल की हैं। बस जैसे ही नदी में गिरी चीख पुकार मच गई। यूपी नंबर की बस 40 से ज्यादा लोगों को लेकर जा रही थी। हादसा इतना भयानक था कि 14 लोगों की मौत हो गई। मौके पर पहुंची पुलिस प्रशासन की टीम ने कई लोगों को निकाला और अस्पताल तक पहुंचाया। नदी में गिरी यूपी नंबर की बस नेपाल के tanahun जिले में मारसियांदी नदी में ये बस गिर गई। यूपी नंबर की ये बस Pokhra से kathmandu जा रही थी। गोरखपुर के रजिस्टर्ड बस यात्रियों को लेकर नेपाल की तरफ गई थी। बस में सवार सभी यात्री महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। नेपाल में जो बस दुर्घटनाग्रस्त हुई है वो बस इसी केसरवानी ट्रेवल्स से बुक की गई थी। गोरखपुर से ये बस चलती है और जिन लोगों ने बुक किया था वो महाराष्ट्र के रहने वाले थे। पांडुरंगा यात्रा के नाम से एक यात्रा निकाल रहे थे और कई बस उन लोगों ने बुक किया था। एक सौ दस लोग की एक टीम है जो निकली हुई थी। सबसे पहले वो बस से प्रयागराज जाते हैं, वहां पे दर्शन पूजन करते हैं, फिर अयोध्या जाते हैं, वहां दर्शन पूजन करते हैं और वहां से निकलने के बाद ये लोग Pokhra जाते हैं और Pokhra से बस आज निकलती है kathmandu के लिए। और जब ये रास्ते में ही थी तो kathmandu के रास्ते में ये बस दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है। जिस गोरखपुर की ट्रेवलिंग एजेंसी केसरवानी परिवहन से तीन महीने पहले ही बसों को बुक करवाया गया था। नेपाल जाने वाले टूर में करीब एक सौ लोग शामिल थे। जो बस नदी में गिरी उसका नंबर यूपी तिरपन एफ टी सात हजार छह सौ तेईस है। हादसे वाली बस के साथ दो और बसें भी टूर पर गई थी। यूपी तिरपन एफ टी नौ हजार एक सौ अठहत्तर और यूपी तिरपन एफ टी दो हजार नौ सौ पचपन हादसे का शिकार बस गोरखपुर के केसरवानी ट्रेवल्स की थी। करीब तीन महीने पहले महाराष्ट्र के लोगों ने बसों की बुकिंग करवाई थी। नेपाल जाने वाले टूर में करीब एक सौ लोग शामिल थे। सभी लोग महाराष्ट्र के भुसावल के रहने वाले थे। हादसे में कई लोग लापता भी बताए जा रहे हैं। बस ड्राइवर मुस्तफा गोरखपुर का रहने वाला है। ये लोग हम जब तीन चार महीना पहले से गाड़ी टेलीफोन से बुक करा लेते हैं और यहाँ से ये लोग गए थे। गोरखपुर से इलाहाबाद पिकअप करने के बाद ये गए चित्रकूट। इनको चित्रकूट घुमाने के बाद अयोध्या ले आए। अयोध्या घुमाने के बाद फिर गोरखपुर आए। गोरखपुर के बाद फिर ये लोग गए नेपाल होते हुए लुम्बिनी और लुम्बिनी थे। ये Pokhra Pokhra थे। अब kathmandu जा रहे थे कि रास्ते में एक गाड़ी दुर्घटना हो गई। कितनी गाड़ियां आपके यहाँ से बुकते हैं?
सर यूपी तिरपन एफडी सेक्टर दो तीन सात छः दो तीन, इसमें कितने लोग सवार थे? लगभग 40 लोग करीब। Pokhra के kathmandu का था सफर। अधिकारियों के मुताबिक बस Pokhra से नेपाल की राजधानी kathmandu जा रही थी। हादसा शुक्रवार सुबह करीब साढ़े ग्यारह बजे हुआ। बस अनु के आईना पहरा से नदी में गिर गई। ये बहुत दुखद है और इस तरह की घटनाएं होना और हम सब लोग की संवेदना पीड़ित परिवार के साथ सरकार जो भी आवश्यक कार्यवाही होगी, आवश्यक कदम उठाए जाने हो, सरकार उठाए। हादसे के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। हादसे के शिकार लोगों को नदी से निकालने की कोशिश की गई। इस प्रकरण में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बेहद संजीदा हैं। उनका यह कहना है कि जल्दी से जल्दी इस पूरे ऑपरेशन में रेस्क्यू किया जाए और जो घायल है उन्हें अस्पताल पहुंचाया जाए। इसके लिए अब मैं इस समय सनोली बॉर्डर पर हूं और आप मेरे पीछे ठीक देख सकते हैं कि भारतीय एम्बुलेंस लगाई गई है, दो एम्बुलेंस लगाई गई है और जैसे ही मरीज बॉर्डर पर पहुंचेंगे उन्हें तत्काल अस्पतालों तक पहुंचाया जाएगा और उन्हें बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं देकर उन्हें उनके जीवन रक्षा की जाएगी। भारत की तरफ से, उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से तैयारियां बिल्कुल चुस्त दुरुस्त हैं ताकि कम से कम कैजुअल्टी इस पूरी घटना में हो सके।